आप सब तो जानते होंगे कि लौह पुरुष के रूप में पहचाने जाने वाले सरदार पटेल एक दृढ़ प्रतिज्ञा राजनेता थे, जिसके कारण कांग्रेस का हर एक सदस्य उन्हें देश के प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहता था। लेकिन इतनी खूबियाँ और काबिलियत होने के बावजूद भी उन्हें देश का प्रधानमंत्री नहीं चुना गया। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 1946 में जैसे जैसे भारत को आज़ादी मिलने की उम्मीद बढ़ रही थी, ऐसे ऐसे कांग्रेस के द्वारा सरकार के गठन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी थी। सभी की निगाहें कांग्रेस के अध्यक्ष के पद पर टिकी हुई थी, क्योंकि ये लगभग तय हो चुका था कि जो कांग्रेस का अध्यक्ष बनेगा वो ही भारत के प्रधानमंत्री के पद के लिए भी चुना जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन का हिस्सा बनने के कारण कांग्रेस का ज़्यादातर नेता जेल में थे। छह साल से अध्यक्ष पद का चुनाव ना हो पाने के कारण मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने ही कांग्रेस के अध्यक्ष पद की कमान संभाली हुई थी। 1946 में अध्यक्ष पद के लिए चुनाव होने थे। मौलाना आज़ाद भी इस चुनाव में भाग लेना चाहते थे और साथ ही प्रधानमंत्री भी बनने के इच्छुक थे, लेकिन महात्मा गांधी के साफ मना कर देने के बाद उन्हें ये विचार छोड़ना पड़ा। मौलाना आज़ाद को मना करने के साथ साथ गांधी ने ये जाहिर कर दिया था कि उनका समर्थन नेहरू के साथ है। 29 अप्रैल 1946 अध्यक्ष पद के लिए नामांकन भरने की आखिरी तारीख थी। इस नामांकन में सबसे चौंकाने वाली बात ये थी कि नेहरू को गांधी के समर्थन के बाद भी राज्य की कांग्रेस समिति द्वारा समर्थन नहीं मिली। सिर्फ इतना ही नहीं, पंद्रह राज्यों में से करीबन बारह राज्यों ने सरदार पटेल को कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में प्रस्तावित किया और बाकी तीन राज्यों ने किसी का भी समर्थन नहीं किया। बारह राज्यों द्वारा मिला समर्थन सरदार पटेल को अध्यक्ष बनाने के लिए काफी था। महात्मा गांधी चाहते थे कि नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष पद को संभालें, इसलिए उन्होंने जेबी कृपलानी पर दबाव डाला कि वो कांग्रेस कार्य समिति के कुछ सदस्यों को नेहरू को समर्थन देने के लिए राजी करे। गांधी के दबाव में कृपलानी जी ने कुछ सदस्यों को इस बात के लिए मना भी लिया। नेहरू को समर्थन दिलवाने के लिए जो भी गांधी कर रहे थे वो कांग्रेस के संविधान के खिलाफ था। सिर्फ इतना ही नहीं, इसके बाद गांधी ने सरदार पटेल से मुलाकात कर कांग्रेस अध्यक्ष पद की उम्मीदवार की दौड़ से हट जाने का निवेदन किया। सरदार पटेल सारी कूटनीति को समझते हुए भी कांग्रेस की एकता बनाए रखने के लिए गांधी का ये निवेद-, निवेदन स्वीकार कर लिया, जिसके कारण नेहरू प्रधानमंत्री के पद के उम्मीदवार बन गए।
जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री तो बन गए, लेकिन इससे एक सवाल पैदा हो गया कि आखिर गांधी ने ऐसा क्यों किया। शायद ये और ज़्यादा बड़ा सवाल तब बन गया जब सरदार पटेल के उम्मीदवार के पद से हटने की खबर सुनकर राजेंद्र प्रसाद के मुंह से एक ही बात निकली कि एक बार फिर गांधी ने अपने चहेते चमकदार चेहरे के लिए अपने विश्वास पात्र सैनिक की कुर्बानी दे दी। नेहरू और पटेल के प्रति गांधी के रुख पर हुए अध्ययन के अनुसार गांधी को मॉडर्न विचार पसंद थी, जिसकी झलक उन्हें विदेश में पढ़ रहे नेहरू में दिखती थी। उन्हें लगता था कि नेहरू की नरम नीति देश के लिए सफल साबित होगी। दूसरी वजह ये थी कि नेहरू ने यह साफ जाहिर कर दिया था कि वो किसी भी व्यक्ति के अधीन कोई भी पद स्वीकार नहीं करेंगे। नेहरू से पक्षपाती स्नेह के कारण गांधी नेहरू की हार को अपनी ही हार के रूप में देखते थे। गांधी ने जो किया उसे हर कोई गलत मानता है, लेकिन कहीं ना कहीं सवाल सरदार पटेल पर भी उठे कि उन्होंने इसका विरोध क्यों नहीं किया। आखिर उनके लिए क्या जरूरी था, देश जरूरी था या गांधी जरूरी था?
आई होप आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय हिंद।